में आस्था और विश्वास को लेकर बेशक लैंगिक असमानता की खाई चौड़ी हो रही हो, लेकिन राज्य में लैंगिक समानता का दर्जा सबसे ऊँचा है। नीति आयोग की एक रिपोर्ट के मुताबिक लैंगिक समानता के मामले में केरल और हिमाचल प्रदेश सबसे आगे है। आंकड़ों के मुताबिक केरल और हिमाचल प्रदेश को 100 में से उनहत्तर अंक मिले हैं। इस श्रेणी में सबसे नीचे उत्तर प्रदेश का स्थान है। यूपी को 100 में से मात्र 42 अंक ही मिले हैं, जबकि दूसरे, तीसरे और चौथे स्थान पर सिक्किम,अंडमान निकोबार और चंडीगढ़ है। नीति आयोग की रिपोर्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर भारत के प्रदर्शन पर आधारित है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक एसडीजी के तहत 17 मुद्दे शामिल हैं, जिनमें गरीबी, असमानता, जलवायु, शांति, मातृत्व लाभ, नारी स्वास्थ्य और न्याय मुख्य हैं। नीति आयोग ने देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से जो आंकड़े जुटाए हैं, उसके मुताबिक एसडीजी के 17 मुद्दों में से 13 मुद्दों पर कार्य किया गया है, जो महिलाओं को सबसे ज्यादा प्रभावित करती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक देश के अधिकतर राज्यों में लैंगिक असमानता देखी गई है। देश में औसतन लिंगानुपात प्रति 1000 लड़कों पर आठ सौ अट्ठानवे लड़कियाँ हैं। देश में औसतन हर तीन में से एक महिला घरेलू हिंसा से पीड़ित है, जबकि सिक्किम में यह दर सबसे कम तीन दशमलव पाँच फीसदी है। वहीं मणिपुर में घरेलू हिंसा के मामले सबसे अधिक चौवन दशमलव सात फीसदी हैं। इसी तरह देश में करीब तिरसठ दशमलव छह फीसदी महिलाएँ मातृत्व लाभ से वंचित हैं। इस श्रेणी में सबसे बुरा हाल अंडमान निकोबार का है। यहाँ मात्र एक दशमलव चार फीसदी महिलाओं को ही मातृत्व लाभ मिल पाता है, जबकि ओडिशा में करीब बहत्तर दशमलव छह फीसदी महिलाओं को मातृत्व लाभ मिलता है। देश में करीब पचास फीसदी महिलाएँ एनीमिक हैं। दादरा और नगर हवेली में सबसे ज्यादा करीब सड़सठ फीसदी महिलाएँ एनीमिक हैं। दूसरे स्थान पर झारखंड है, जबकि सिक्किम में सबसे कम तेईस फीसदी ही एनीमिक हैं। आज भी देश में छप्पन दशमलव दो फीसदी घरों में खाना पकाने के ईंधन जैसे एलपीजी, प्राकृतिक गैस या बायोगैस की पहुँच नहीं है। इस मामले में सत्रह दशमलव आठ फीसदी के साथ बिहार सबसे नीचे है, जबकि सत्तानवे दशमलव सत्तर फीसदी के साथ दिल्ली सबसे ऊपर है। नीति आयोग की रिपोर्ट से जाहिर है कि सतत विकास लक्ष्य को हासिल करने के लिए लगातार कोशिश चल रही है, लेकिन निर्धारित समय सीमा 2030 तक इस लक्ष्य को हासिल करना इतना आसान नहीं लगता है। Bureau report, Swaraj express.